हेलो हाय नमस्ते आदाब सत श्री अकाल की हाल चाल कैसे हैं आप लोग? मैं कुलदीप भंडारी स्वागत करता हूं आपका Vedantu's class ninth and tenth channel पे। एंड आज का ये सेशन आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, खासकर उन बच्चों के लिए जिनके प्री बोर्ड्स में बहुत कम मार्क्स आए हैं। और यार ये आज का जो सेशन है ना, ये इस सेशन में मैं आपको एक real story के बारे में बात करने वाला हूं कि कैसे मेरे एक स्टूडेंट ने 25 से 89 स्कोर किया। 25 उसका प्री बोर्ड्स का स्कोर था और 89 उसका फाइनल बोर्ड्स का स्कोर था in just 30 days, in just 15 days, in just 20 days. और ये story मैं हर साल कुछ ना कुछ बच्चों से जरूर सुनता हूं। तो कौन सी वो स्ट्रैटेजीज होती है, कौन सी वो चीजें होती है जो वो लोग करते हैं और जो मैं हर साल इस टाइम पे अपने बच्चों को जरूर बताता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पांच ऐसी tricks बताने वाला हूं कि जिसको फॉलो करके आप लोग भी 90 प्लस स्कोर कर सकते हो in just 15 days, in just 20 days, in just 30 days, है ना। तो चलिए यार करते वीडियो को स्टार्ट बिना किसी देरी के साथ। लेकिन अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो को लाइक नहीं किया, मेक श्योर वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो, ठीक है। चलो तो सबसे पहला जो है that is this कि यार कंप्लीट your remaining chapter. देखो अगर आप लोगों के मार्क्स कम आ रहे हैं तो उसका एक मेजर रीजन ये हो सकता है कि आप लोगों ने अपना पूरा सिलेबस नहीं किया है। तो सबसे पहले आपके जितने भी बचे हुए चैप्टर्स हैं उनको आप लोग एनसीईआरटी से खत्म कर दो। एनसीईआरटी से सारे के सारे एग्जाम्पल्स, सारे के सारे एक्सरसाइज के क्वेश्चन, सारा कुछ आप लोगों को एनसीईआरटी से खत्म करना है। बहुत सारे देखो आपके मार्क्स कम आ रहे तो हो सकता है आपके दो चैप्टर छूटे हो, हो सकता है आपके पांच छूटे हो, हो सकता है आपके आठ चैप्टर छूटे हो, या हो सकता है आपने अभी तक पढ़ना भी स्टार्ट ना किया हो। तो सबसे पहला फोकस आप लोगों का एनसीईआरटी से होना चाहिए। और बहुत सारे बच्चे एग्जाम्पल्स स्किप करते हैं, एग्जाम्पल स्किप नहीं करने, example including all the exercise question, सारा कुछ करना है। लेकिन आप वो क्वेश्चन छोड़ सकते हो जो बहुत ईजी है, जिस क्वेश्चन के बहुत सारे पार्ट्स है तो उसमें आप दो तीन पार्ट्स कर लो, लेकिन अगर सारे पार्ट्स आपको इंपॉर्टेंट लगते हैं तो सारे पार्ट्स करो, है ना। तो सबसे पहला काम आप लोगों को करना है कि आप लोग अपना एनसीईआरटी खत्म कर दो। एनसीईआरटी खत्म करने के बाद, एनसीईआरटी खत्म करने के बाद आप लोगों को क्या करना है, आप लोगों को बहुत सारे लोग कहते हैं कि आर डी शर्मा और आर एस अग्रवाल कर लो, लेकिन इस टाइम पे आर डी शर्मा आर एस अग्रवाल आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं करनी है। एनसीईआरटी एग्जाम्पलर कुछ नहीं करना है, क्योंकि अगर इतनी मोटी किताब होती है आर डी शर्मा, अगर वो आप करने बैठोगे तो नहीं हो पाएगा, बिल्कुल खत्म नहीं हो पाएगा। और यार एनसीईआरटी देखो, अगर मैं आपको अपनी बात बताऊं ना, तो जब मेरा फाइनल बोर्ड्स का एग्जाम था तो उस टाइम पे हमें जो गैप्स मिलते हैं, शायद चार या पांच दिन की छुट्टी थी, तो पहले दिन एक दिन मैं सुबह नौ बजे बैठा और शाम को छह सात आठ बजे तक मैंने पूरा का पूरा एनसीईआरटी खत्म कर दिया था, सारे क्वेश्चंस कर दिए थे, है ना। तो ये बिल्कुल पॉसिबल है कि आप एक दिन में, दो दिन में, तीन दिन में एनसीईआरटी बिल्कुल खत्म कर सकते हो। डेडिकेशन होना चाहिए, बस डेडिकेशन होना चाहिए। अब आप देखो कि मुझे एक दिन में मैथ्स को कितना टाइम देना, वो आप अपने हिसाब से देख लो, लेकिन अपना एक टारगेट सेट कर लो कि दो से तीन दिन में मेरे को अपना एनसीईआरटी पूरा का पूरा खत्म करना है।
जब आपका एनसीईआरटी खत्म हो जाएगा तो आपको क्या करना है, उसके बाद आरडी शर्मा, आरएस अग्रवाल बिल्कुल नहीं करनी है, लेकिन इसके जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं वो आपको करने हैं। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की पहचान होती है, उनमें लिखा होता है जैसे 2023 में ये सवाल आया था, 2012 में ये सवाल आया था, 2016 में ये सवाल आया था। तो आपको सिर्फ इन्हीं टाइप के क्वेश्चंस पे फोकस करना है एनसीईआरटी खत्म करने के बाद। अब हो सकता है कि आपको ये जो क्वेश्चंस हैं, हो सकता है कि आपको ये जो क्वेश्चंस है ये भी बहुत सारे मिले किसी एक चैप्टर में, जो कि है एक चैप्टर में कम से कम 50 से 60 क्वेश्चंस आप लोगों को मिलेंगे। तो आपको सारे क्वेश्चंस नहीं करने, आपको सारे क्वेश्चंस नहीं करने, आपको क्या करना है, आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने हैं, सिर्फ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करने हैं, सारे भी करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले जो बचा हुआ चैप्टर है आप लोग उनको खत्म करो। उसके बाद दूसरा काम आप लोगों को क्या करना है, दूसरा काम आप लोगों को करना है प्रैक्टिस योर सैंपल पेपर्स। अब भैया सैंपल पेपर कौन सा वाला ले, भैया सैंपल पेपर हमारे पास आ, मिलेगा कहां से, मैं तो खरीद ही नहीं सकता। गाइज सबसे पहले मैं सैंपल पेपर के बारे में बताऊंगा, फिर उसके बारे में, उसके बाद मैं बताऊंगा कि आपको कहां से बिल्कुल free of cost sample paper मिलेंगे और बहुत हाई क्वालिटी के सैंपल पेपर मिलेंगे। तो यार प्रैक्टिस योर सैंपल पेपर, आप लोग क्या करो, आप लोग एक दिन का डेली डेली एक सैंपल पेपर जरूर करो। जितने भी आपके बचे हुए हैं एक सैंपल पेपर तो रोज करो, एक सैंपल पेपर एक सब्जेक्ट का, है ना। और उसकी टाइमिंग होनी चाहिए सुबह साढ़े दस से लेके डेढ़ बजे तक, क्योंकि इसी टाइम पे आप लोगों का एग्जाम है शायद, है ना। तो जो आपका एग्जाम का टाइम है उसी टाइम पे आप बैठो, उसके बीच में कुछ ऐसा उठना उठना कुछ कुछ नहीं करना। अभी मैंने एक बच्चे से पूछा कि आप सैंपल पेपर कैसे करते हो, कह रहा सर रैंडम कर लेता हूँ, दो क्वेश्चन अभी कर लिए, दो क्वेश्चन शाम को कर लिए, चार क्वेश्चन कल सुबह कर लिए, और नहाते नहाते दो क्वेश्चन मैंने रिवाइज कर लिए। ऐसे नहीं करना है। सैंपल पेपर जो आप करते हो ये एक प्रॉपर टाइमिंग के साथ होना चाहिए। तीन घंटे में आप ये हैबिट बना लो कि आपके पास जो चालीस क्वेश्चन आते हैं, है ना, थर्टी नाइन क्वेश्चन जो आते हैं उनको खत्म करो। कोशिश करो कि आप अपना टाइम रिड्यूस कर सको। जब आप अपना टाइम, जब आपका ये टाइम ढाई घंटे या दो घंटे में आ जाएगा, और ऐसा पॉसिबल है, और ऐसा तभी पॉसिबल है जब आप सैंपल पेपर इस तरीके से करोगे, तो मेक श्योर कि आप लोग तीन घंटे की एक प्रॉपर सेटिंग लो और उसमें अपना सैंपल पेपर खत्म करने की कोशिश करो। और इसको रफ वर्क की तरह नहीं करना, जैसा आप अपना फाइनल बोर्ड्स का एग्जाम लिखोगे उसी तरीके से लिखना। मैं तो इवन ये बोलूंगा कि ए फोर जो, जो पेपर की वो शीट्स होती है ना, उस तरीके की शीट्स खरीद लो और उन पे अपना सैंपल पेपर करो, उन पे अपना क्वेश्चन पेपर सॉल्व करो। मैं भी इसी तरीके से करता था, है ना। एग्जाम टाइम पे सैंपल पेपर करना बहुत ज्यादा जरूरी होता है। तो मेक श्योर कि आप लोग ये प्रैक्टिस पेपर्स जरूर करना, सैंपल पेपर्स, ठीक है ना। अब मैं आप लोगों को बताने वाला हूं यार सैंपल पेपर कहां से मिलेंगे, आपको कहीं इधर उधर जाने की जरूरत नहीं है। vedantu आप लोगों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट कुछ प्रैक्टिस पेपर दे रहा है साल 2024 के।
और इतने प्रैक्टिस पेपर आप अगर कर लो ना तो सफिशिएंट है। कौन कौन से सब्जेक्ट के दे रहा है भैया? मैथ्स के दे रहा है है ना, स्टैंडर्ड मैथ्स के अलग, बेसिक मैथ्स के अलग, है ना, इंग्लिश के दे रहा है, इंग्लिश के, साइंस के दे रहा है, है ना, और एसएसटी के दे रहा है, और <laughs> सबसे बड़ी चीज हिंदी के भी आपको सैंपल पेपर मिलेंगे, हिंदी के भी आपको सैंपल पेपर मिलेंगे दोनों कोर्सेज के, कोर्स ए कोर्स बी के, है ना। तो सारे के सारे प्रैक्टिस पेपर्स आप लोगों को मिलेंगे 2024 के इन जस्ट वन क्लिक। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है practice paper, cbsE practice paper 2024, 2023-24। उस प्रैक्टिस पेपर पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको, आपके सामने एक शीट खुलेगी, हर सब्जेक्ट के आपको सैंपल पेपर्स मिलेंगे, है ना, और with answer, with PDF solution, उनका सॉल्यूशन भी मिलेगा, और उसके साथ साथ आपको मार्किंग स्कीम भी नजर आएगी, मार्किंग स्कीम भी नजर आएगी। तो मार्किंग स्कीम भी जब आपको नजर आएगी तो आपको पता चलेगा कि यार ठीक है, इस तरीके का ये क्वेश्चन पेपर है, इतना लिखूंगा तो इतने मार्क्स मिलेंगे, इतना लिखूंगा तो इतने मार्क्स मिलेंगे। तो मेक श्योर कि आप लोग ये सारे के सारे प्रैक्टिस पेपर्स तो जरूर एक्सेस कर लो। तो आपको कहीं पे भी एक रुपए खर्च करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जितने भी टाइप के क्वेश्चन है, हमने खुद ये पेपर डिजाइन किए, मेरे को लगभग 10 साल हो गए, तो 10 साल पढ़ाते पढ़ाते मेरे को इतना एक्सपीरियंस है कि कौन सा क्वेश्चन आपके बोर्ड्स एग्जाम में आएगा, कौन सा नहीं आएगा। तो हर टाइप का क्वेश्चन इसमें कवर होगा, हर टाइप की चीजें मिलेंगी और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रहा है। क्या करना है, लिंक पे क्लिक करो। जो बच्चे पहले से vedantu में साइन अप किए हुए हैं कभी ना कभी, तो उनको तो डायरेक्ट मिल जाएगा। जिन्होंने कभी साइन अप नहीं किया उनको बस साइन अप करना है, और इसका कोई चार्ज है बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अब आपके मन में सवाल होगा भैया फ्री में क्यों दे रहे हो? यार देखो, हमने पूरे साल भर आपके साथ मेहनत करी है, है ना। मार्च अप्रैल से हम अपना सेशन स्टार्ट करते हैं और पूरे साल भर हम आप लोगों के साथ जी तोड़, कोई भी दिन ऐसा नहीं गया जिस दिन आपकी क्लास ना ली गई हो इस चैनल पे। डेली आपकी क्लास होती है, डेली आपके सेशंस होते हैं, है ना। और हम नहीं चाहते कि आखिरी के 10-15 दिनों में कुछ बच्चों को, जिनके पास सैंपल पेपर नहीं है, जिनके पास प्रैक्टिस के लिए पेपर नहीं है, जिनके पास अच्छे लेवल के क्वेश्चंस नहीं मिल पा रहे, उन चीजों की वजह से आप लोगों का एग्जाम खराब हो जाए। तो हमसे जितना बन पड़ता है हम डेफिनेटली करने की कोशिश करेंगे, और इसी रीजन की वजह से आप लोगों को हम ये सारे के सारे सैंपल पेपर बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट दे रहे हैं, जो कि हमने खुद डिजाइन किए, है ना। हमारा एफर्ट लगा है इसमें, तो मेक श्योर इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस जरूर करना बहुत इंपॉर्टेंट है। और हर साल हम ऐसे प्रैक्टिस पेपर, मैं तो अपने बच्चों को हर साल ऐसा प्रैक्टिस पेपर देता हूं, एंड उसके बाद जो बच्चों का फीडबैक आता है ना, भैया ये क्वेश्चन मेरे एग्जाम में आया था, भैया ये वाला सवाल प्री बोर्ड्स में आया था, भैया ये वाला सवाल बोर्ड्स में आया था, डायरेक्ट वैसे एज इट इज क्वेश्चंस आते हैं। तो this is very important guys, ये आप लोग देख लेना। उसके अलावा एक और चीज है गाइस, अगर आप लोगों को पता हमारे जितनी भी इंपॉर्टेंट सीरीज है, जितनी भी इंपॉर्टेंट सीरीज हुई है, जैसे एनसीईआरटी मैराथन हो गया, पीवाईक्यू सीरीज हो गई, या फिर आप लोगों के सुपर फिफ्टी सीरीज हो गई, जितनी भी सीरीज हम लोगों ने करवाई है इस चैनल पे, बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि भैया ये कोई सीरीज इधर पड़ी हुई है, कोई इधर पड़ी हुई है, हमें नहीं पता। तो हमने क्या किया, एक एक्सेल शीट पे उन सभी सीरीज की वीडियोस और साथ के साथ उनके हैंड रिटन नोट्स, यानी कि जो क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आएंगे उनके सॉल्यूशंस भी, जो क्वेश्चंस हमने उस सेशन में करवाए हैं उनके सॉल्यूशन भी उस एक शीट में डाल दिए हैं। उस शीट का लिंक भी डिस्क्रिप्शन में है, वो भी आप लोग इजीली निकाल सकते हो। कोई वीडियो देखनी है वो वीडियो देख लो, कोई उसके नोट चाहिए वो वहां से निकाल लो आप, सारा कुछ इजीली अवेलेबल है। तो मेक श्योर कि आप लोग इन सभी चीजों का जरूर फायदा उठाएं, ठीक है जी। चलो फिर आपने तीसरी स्ट्रेटेजी की बात करते हैं, that is analyse your performance. जब आप प्रैक्टिस पेपर कर लोगे ना, जब आप प्रैक्टिस पेपर कर लोगे ना, तो यार मैं ऐसा कुछ प्लान करने का सोच रहा हूं कि यार जो पेपर आप लोग करोगे ना वो आप लोग मुझे भेज सको कि भैया देखो यार मेरा ये वाला सवाल था, या इस तरीके से मैंने पेपर किया था, ये वाला सवाल मेरे को समझ नहीं आ रहा है, गलत हो गया, किस तरीके से मैं करूं। मैं ऐसा कुछ प्लान करने की सोच रहा हूं कि आप लोग अपने आंसर शीट मुझे भेजो ताकि मैं उसको चेक कर सकूं। लेकिन अगर, क्योंकि बहुत सारे बच्चे शायद ऐसा पॉसिबल हो ना हो, लेकिन आप लोग खुद अपना परफॉर्मेंस एनालाइज करना सीखो। क्योंकि जब मैं पेपर देता था ना, जब मैं सैंपल पेपर करता था, तो मैं अपना परफॉर्मेंस खुद ही एनालाइज करता था। मैं देखता, क्योंकि यार आपसे बड़ा, आपसे बढ़िया एनालाइज कोई नहीं कर सकता, आपसे ज्यादा बेहतर आपको कोई नहीं जानता कि मेरी स्ट्रेंथ क्या है, मेरी वीकनेस क्या है। तो आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज करो। किस तरीके से आप अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज करोगे, आप देखो, क्योंकि जितने भी ये प्रैक्टिस पेपर है उनमें उनका सोल्यूशन भी है, उनमें उनकी मार्किंग स्कीम भी है। तो आप देखो कि हमारे कितने मार्क्स बन रहे, चेक करो अपने सॉल्यूशंस को, चेक करो अपने आंसर्स को, और जो चीज आपकी गलत है, जो आप बार-बार गलतियां कर रहे हो, उनको रेक्टिफाई करो, उनको सुधारो। जो टॉपिक आपका वीक है उस टॉपिक को आप फिर दोबारा से पढ़ो, बेसिक्स से पढ़ो और फिर उस क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करो। तो अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज करना बहुत जरूरी है। बाकी मैं कोशिश करूंगा कि मैं किस तरीके से आप लोगों का इस एनालाइजेशन वाले पार्ट में हेल्प कर सकता हूं। मैं ऐसा भी कुछ प्लान कर रहा हूं कि यूट्यूब पे आज तक कभी किसी ने नहीं किया, आपके डाउट्स जो होंगे वो मैं एक शीट में ले लूंगा आप लोगों से और फिर हम उसको करने की कोशिश करेंगे। ऐसा सा भी कुछ प्लान है, क्योंकि ये दस मतलब जो आने वाले दिन है ना, इन दिनों में आपके बहुत सारे डाउट्स होंगे, जो भी चीजें होंगी वो मैं कुछ करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो let's see, planning अभी है तो देखते हैं कि कहाँ तक क्या चीजें चलती है ना। बाकी उसके अलावा नेक्स्ट जो आपको स्ट्रैटेजी फॉलो करनी है that is your you rework on your mistake. ये मैं बता चुका हूं आपको, परफॉर्मेंस एनालाइज करने के बाद जो गलतियां आप कर रहे हो उन गलतियों में आप लोग रीवर्क करो। कॉन्सेप्ट समझ में नहीं आ रहा है, चैप्टर समझ में नहीं आ रहा है, वीडियोस देखो। इसीलिए वो आपको एक शीट पे हर सेशन की वीडियोस भी मिलेगी, वन शॉट वीडियोस मिल जाएगा, टू एक्स पे चला के देख लो, उसके कॉन्सेप्ट को समझो, उसके टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस को समझो, है ना। रीवर्क करो उस पर्टिकुलर टॉपिक पे, रीवर्क करो उस पर्टिकुलर चैप्टर पे। टाइम मत देखो कि कितना टाइम हो गया, जब तक टास्क खत्म नहीं हो जाता तब तक करते रहो। तो जब आप इस तरीके से करोगे ना तो आपका आधा जर्नी तो समाप्त हो गया। एक लास्ट पॉइंट जो पर्सनली मुझे बहुत ज्यादा हेल्प करता है और उन बच्चों को बहुत ज्यादा हेल्प करता है जो अपना फाइनल टच देना चाहते हैं अपना परफॉर्मेंस को, that is your last revision with mind maps. देखो यार, माइंड मैप्स बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और मैं काफी टाइम से आप लोगों को बोल रहा हूं, मैं एक सेशन ऐसा लाने वाला हूं कि एक घंटे में पूरा का पूरा मैथ्स का माइंड मैप हो जाएगा। उस सेशन को अगर आप देख लोगे ना तो आपका जितना भी रिवीजन है, जितना भी रिवीजन है वो सारा का सारा खत्म हो जाएगा। तो माइंड मैप्स में आपको क्या करना है, ये लास्ट रिवीजन है, आपको हर चैप्टर का माइंड मैपिंग करना है। माइंड मैपिंग का मतलब होता है कि आपको सारा चैप्टर डिटेल में नहीं पढ़ना है, आपके पास जितना भी चैप्टर है ना उनके बस आपको टॉपिक्स को देखना है कि इस चैप्टर में कौन सा टॉपिक्स है और वो टॉपिक कितने मार्क्स का है और किस टाइप के क्वेश्चंस आपके पास उस एग्जाम, उस चैप्टर से आएंगे और कितने मार्क्स का कौन सा क्वेश्चंस आएगा। तो मैं भी ये बनाने वाला हूं, है ना। और जब आप इस तरीके से चीजों को करोगे ना, जब आप इस तरीके से चीजों को करोगे, ये आपका लास्ट मिनट का रिवीजन है, बस एक फाइनल टच देने के लिए अपना रिवीजन को। तो ये पांच स्ट्रेटेजीज अगर आप फॉलो करते हो, सबसे पहला कंप्लीट your like जितनी भी चीजें बची हुई है, रिमेनिंग जो भी चैप्टर्स बचे हुए हैं उनको कंप्लीट करो, सैंपल पेपर करो। कहाँ से करोगे? vedantu के सैंपल पेपर आप लोगों को प्रैक्टिस पेपर मिल रहे हैं, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है, एक्सेस कर सकते हो। तीस विद आंसर पीडीएफ सोल्यूशन, तो वहां से आप लोग अपनी परफॉर्मेंस को एनालाइज कर सकते हो। एनालाइज करने के बाद आप लोगों का अगर कोई गलती हो रही है तो उस पर रीवर्क करो। फिर पांचवा है आप लोगों के पास माइंड मैप, माइंड मैप का सेशन आप लोगों के पास आने वाला है, ठीक है ना। सो ये पांच ऐसे टिप्स थे, ये पांच ऐसे tricks थे जो आप लोगों को फॉलो करने, ठीक है जी। बाकी यार किसी को अगर कोई पर्सनल क्वेरी पूछनी हो तो आप लोग मुझसे इंस्टाग्राम पे कनेक्ट कर सकते हो, it's K U L D double E P B underscore zero one. और ये vedantu का टेलीग्राम ग्रुप है जहां पे हम सेशन के नोट्स, जहां पे सेशन की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन, चैनल की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन डाल देते हैं, ठीक है। So yes guys, this is all about for this session. बाकी I hope आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो do like, share and subscribe this channel for these type of informative videos. और डिस्क्रिप्शन में जितने भी लिंक्स हैं उनको एक्सप्लोर करो। इस सेशन के हैंड रिटन नोट्स भी आप लोगों को मिल जाएंगे, जितने भी आप लोगों के प्रैक्टिस पेपर है वो मिल जाएंगे, और जितने भी सोल्यूशन है उनकी शीट भी आप लोगों को मिल जाएगी। तो दोस्तों के साथ शेयर करो, सबके सब hundred out of hundred score करो, ठीक है जी। तो thank you so much for this amazing session guys, tata bye bye, see you.